नमस्कर दोस्तों हम SSC CHSL 2019 के कोस्टांट के कोस्टांट करें। आज हम 16 अपर 2020 के 3rd SIP के मैस के सॉलुशन डिसक्स करें। चलिए श्टाट करते हैं। 1st question आपके स्क्रीन में। 1st question है In a set of 3 numbers At the average of first 2 numbers is 7 and the average of the last 2 numbers is 10 and the average of the first and last number is 14 What is the average of 3 numbers 3 numbers is A, B, C 1st 1st 2 numbers के average कितना है 7 इसका total कितना हो जाएगा 14 उसके बाद 1st और last 2 numbers कितना है 10 इसका total कितना हो जाएगा 10 और इन तोनों के average कितना किया हुआ है 14 तो total कितना हो जाएगा 28 अब किनों को जोड़ दूंगा किनों को जोडने से क्या जाएगा 2 A plus B plus C आजाएगा कितना आजाएगा 20 48 48 48 plus 16 2 ठीक है तो A plus B plus C आजाएगा 31 और हमको average चाहिए तो divided by 3 divided by 3 ये इसका correct answer है option number B यह तो अब इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि जो average दिया है 7 दिया है 10 दिया है और 14 दिया है तीनों को जोड़ को divided दिनी कर देंगे जोड़ इसका answer आजाएगा next question next question है what is the area of equilateral triangle of side 4 root 3 okay वो equilateral triangle का area क्या होता है root 3 by 4 A square ठीक है यहाँ पे side कितना दिया हो है 4 root 3 to 4 root 3 into 4 root 3 4 से 4 का इंसल हो जाएगे तीन चोग बारा तो बारा root 3 इसका correct answer हो जाएगा option number 3 next question next question है if a positive integer n is divisible by 3, 5 and 7 then what is the next integer divisible by all this number अब देखो तीन नमबर की ओपर है क्या क्या नमबर है 3, 5, 7 तो ऐसा number जो यह 3 से divisible बारा तो यह 3ों का LCM हो जाएगा 3ों का LCM कितना आएगा 5 दिया 15 15 सत्ते 105 यह इसका LCM हो जाएगा यानि जोगी नमबर रहेगा 105 का multiple रहेगा अब भाजित होने वाला अगला बड़ा बड़ा कौन सा होगा अब देखे अगर इसमें पहला option देखे पहला option क्या है N प्लस 21 N प्लस 21 तो N का value क्या है 105 X तो यह तो हो जाएगा डिवाइट पर यह नहीं होगा इसी तरह हम option चेक करेंगे तो C option देखें C option क्या है N प्लस 105 N की बेज़न क्या है 105 X प्लस 105 यह जो नमबर है वो 3 से भी होगा 5 से भी होगा यह भी नमबर 3 से होगा 5 से होगा 7 से होगा इसी करण option सी इस question का correct answer है next question next question है at what rate of simple interest does an amount become double in 12 year अब 12 year में हम double होना है याने की जो increase है वो कितना लगेगा 100% ठीक है और यह कितना साल में लगेगा 12 साल में तो इस इतना आ जाएगा 25 बटे 3 प्रतिशक और 22 बटे 3 प्रतिशक को हम लिख सकते हैं 8 सही 8 बटे 3 प्रतिशक तो option number C is question का correct answer है next question अगला question is simplification का है यह दिया है इसको simplify करना है अब देखे यहां से कितना आ जाएगा 4 4-3-1 minus 1 इधर के कितना जाएगा 18 ठीक है अब यह बादर यह कितना जाएगा तो यह कितना जाएगा 5 यह कितना जाएगा 20 यह कितना जाएगा आपको पहले solve करेंगे 20 यह कि minus 2 अब इस दोनों का multiply हो तो minus 8 यह answer का जाएगा 10 तो option number 20 question का correct answer है next question next question है if a ratio b equal to 3 ratio root 5 then value of 2a plus b ratio 3a minus 2 तो दिया किया है मेरे को a ratio b का value दिया है a ratio b कितना है 3 ratio 5 है omega का चाहिए 2a plus b 2a का value मैंने लेता हूँ 3 और b का value लेता हूँ 5 तो यहापर value put कर दूँगा कितना जाएगा 2a करूँगा तो 6 plus root 5 upon कितना जाएगा 3a minus 2b 9 minus 2 root 5 अब इसको simplification करने है तो simplify करने क्या करूँगा उपर नीचे 9 plus 2 root 5 9 plus 2 root 5 से उपर नीचे multiply or divide कर दूँगा यहाँ क्या आ जाएगा यह आ जाएगा 9 के 14 21 plus 21 root 5 plus 10 नीचे क्या आ जाएगा यह आ जाएगा 21 4 25 नीचे 21 आएगा 22 25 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 यह पांच आजाएगा अगर यह पांच है तो यह भी पांच होगा टोटल दिखना हो जाएगा थास इसको को करेक्ट आज़र है और अप्शन नूम्बर ब next question next question है a person walks a distance from a point a to b 15 km per hour and from b to a 30 km per hour if he takes three hour to complete the journey then what is the distance from point a to b इसको एक पर वो 15 km per hour से वापस आता है इसी डिस्टेंस को 30 km per hour से और टोटल टाइम लगता है three hour तो यहां से दी नहीं कालोंगा time कितना जाएगा 3D upon 30 equal to 3 यहां से दी का value कितना जाएगा 30 km कौन सो option सही है option number these questions का correct answer है next question next question है the radius of circle is 15 cm and the length of one chord of circle is 20 cm what is the distance of the chord from the center of the circle दिया है कि एक circle है ठीक है इसका जो एक chord है यहां और यह आ जाएगा center ठीक है इस chord है कितना दिया है 20 यह कितना जाएगा 10 और इसका जो radius दिया है यह कितना जाएगा 15 अब मेरे को यह find out करना है यह मैं पाइदा होड़े कितना find out करना 15 के स्क्राइगा 225 minus 100 कितना जाएगा 125 और 125 होई निक सकता हूँ 5 root 5 तो answer क्या जाएगा option number इस question का correct answer है next question next question है in a given figure PQ is equal to 30 cm PR is equal to 10 cm and value of sin theta plus 10 theta तो देखो इस diagram है जो यह P है यह R है और यह Q है क्या कर दिया है मेरे को एक तो दिया है PR और PQ जो PR दिया है वो कितना दिया है 12 cm और यह 30 यह कितना हो जाएगा 5 अब क्या पुछा है मेरे से sin theta plus 10 theta sin theta क्या हो जाएगा 12 upon 13 और 10 theta क्या हो जाएगा 12 upon 5 तो यहां से कितना आ जाएगा 15 और तेरा है न तो अट्रा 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 इंतु बादा दो सौड़ा अपॉन तेरा पंचे प्रैसर तो 216 अपॉन प्रैसर ऑप्शन नंबर इस question का correct answer है next question next question है what is the value of cot 35, cot 40, cot 45, cot 50, cot 55 अब हमको पता है कोई भी cot में अगर 2 theta का value है कि 2 degree अगर 90 हो सम तो उसका value 1 आ जाएगा 40 और 50 इसका भी 1 आ जाएगा और cot 45 1 जाएगा इसका answer का हो जाएगा 1 option number C is question का correct answer है next question next question है if x plus y is equal to 4 x q plus y q is equal to 12 that value of x q power 4 plus y q power 4 अब देखो यहां से में को power 4 में जाना है तो मेरे को x y का जरुवत पड़ेगा तो मैं यहां से x y find out कर लेका हूं जैसे एक formula क्या होते है x q plus y q is equal to क्या होगा x plus y और x plus y का whole square minus 3 x y यहां से मैं x y find out कर लेका और x q और y q कितना दिया है 12 x y कितना दिया है 4 4 का square 16 minus 3 x y यहां से 4 से डिवैट करूँगा तो 3 और यहां से एक x y निकाल होगा तो कितना आजाएगा 13 upon 3 ठीक है यह x y का value आगा अब मेरे को power 4 में जाना है तो power 4 के लिए क्या है पहले में करूंगा x square x square plus y square find out करने जित्का क्या आजाएगा x plus y का 4 square minus 2 xy और xy कितना दिया 4 तो 4 के square 16 minus 2 into 13 13 upon 3 यहां से कितना आ जाए गई है 48 48 minus 26 22 बटे 13 यह इसका value आप आप यहां से इक पर और square करूंगा तो कितना जाएगा यहां से कितना जाएगा x t power 4 plus y t power 4 करूंगा तो x square plus y square का whole square minus 2 x square y square 22 बटे 13 के square करूंगा तो 484 upon 9 minus 2 into xy का square करूंगा तो x y इतना है 13 बटे 13 169 बटे 9 यहां से 169 का आप आप आपन नाइन और यह कितना आजाएगा और दिस यह इतना जाएगा 146 बटे 9 इतना जाएगा 146 बटे 9 इतना जाएगा 146 बटे 9 नहीं आएगा नेश्चोशन है दे रेश्चो प्रेश्चो फाइगा जाएगा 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 नहीं को संह61 नेश्चोशन नेश्चोशन प्रेश्च फाइगा 13 पा जाएगा 120 अग्रेश्चोशन प्यूचटिंफ नेना जाएगा अब देखक कोस्ट प्राइस कितना दिया है इसफर्ट थर्टी गीख का पाश्ट इतने के इक एक्स वुग के इतने तसलों यह जाएगा कि इतना जाया तो यहारा से 1123 और एक्स इतना जाएगे आपको तीस आ जाए रहा तो एक्स कमाड किकना है तीस ओप्शन नंबर एक नेस्ट कोश्विशन नेस्ट कोश्विशन है इस तू साइन स्क्वार एक्स इक्वल टू माइनस फ्री एक्स अगर मैं लेफ्ट एट्शीट करूं सावे को किकना जाए अगर तू साइन स्क्वार एक्स प्लस थ्री साइन एक्स माइनस टू इक्वार टू जिरो अब ऐसे नंबर चाहिए जिनका मल्टिप्लाई करने से चार आ है और एडिशन एफे सब्रेक्शन करने से तीन आ है तो क्या है वो पाच और चार वो नंबर क्या है 4 इंटू 1 यहां से मैं क्या लिक्स अबता हूं 2 साइन स्क्वार एक्स प्लस 4 साइन एक्स माइनस साइन एक्स माइनस टू इक्वार टू जिरो तो यहां से इसका फैक्टर क्या आ जाएगा कि यहां से तो माइनस तो आज़ें यहां से तो माइनस तो नीस तो वह नी सकता है साइं का मैक्सियुम मिनिमां वैठीव माइनस वान होता है यह वाद वैठीव को जीडो कर दूंगा जीडो करने से यहां से कितना अजा साइं लगल भाई तो और यह 30 होता है 30 को रेडियन नीचने से पाई बाई 6 तो और यह प्रमच्ण नूंबर next question, next question है, if x-y equal to 13 and xy equal to 25, then value of x square minus y square, अब देखें, find out का करना है, x square minus y square, इसकी निए क्या चाहिए, एक चाहिए x plus y, और एक चाहिए x minus y, तो x minus y तो मैरे पास धिया हुए है, 13, ठीक है, अगर मेरे को x plus y पता चल जा है तो फिर value पता चल जाता अब x plus y कैसे निकालना है x plus y equal to क्या होते है root x minus y का whole square minus 4xy अब x minus y कितना जी है 13 तो 13 यह plus का होगा ठीक है 169 प्लस xy की बेज़े कितना है 25 25 इंतु 4 100 यहां से कितना जाएगा under root 269 तो इसको कितना जाएगा under root 269 तो answer क्या है 13 269 option number यह इस question का correct answer next question next question क्या है in a 15% discount sell the cost of the book is 2150 what is the original price of the book अब देखे अगर original price ओ है तो उसका 15% discount कितना हो जाता है 17 by 20 यह कितना दिया है 2150 ठीक है 2150 अब मैं यहां से अगर original price में कालों यह कितना हो जाएगा इसका double करूंगा याने कि 24 13 upon 17 अब यहां 17 से डिवाइट कर दूंगा कि कितना जाएगा 1724 नाओ बचा सत्रा पंचे पच्चासीं पांच जीरो 1724 तो कौन से option में 525 आ रहा है option नमबर एक इस कोश्चन का करेक्ट आंसर है आपको बुरा स्वाल करने भी जरूबर देखिए इस स्विप्ट का सबसे हाट कोश्चन है कि टुफेस्ट कोश्चन है वाट विल इस एडिया ऑप इस रेडियस इस रूट पाइज तो क्या होते हैं सरकल का पाई आज next question क्या है the distance covered by a train is x plus in x plus one hour is x cube plus one one kilometer what is the speed of train speed क्या होते है क्या होता है distance upon time और distance कितना दिया हुए है x cube plus one तो इसको क्या लेक्स अप्टाम x plus one x square minus x plus one upon time कितना है x plus one तो x plus one से x plus one cancel हो जाएगा answer क्या है x square minus one minus x plus one है निक्या option number b is question का correct answer next question next question है if a number of a fraction is increased by 15% numerator of a fraction is increased by 15% and denominator is decreased by 20% then the fraction so obtain is 17 upon 65 what is original fraction अगर मैं numerator को n लो तो n में कितना increase हो रहा है 15% निक्रीज हो रहा है 15% मतलब 20 पर्सेंट निक्रीज हो रहा है मतलब 20 पर्सेंट क्रीज हो रहा है लब दिया कितना होगा है 17 अपॉन 65 यहां से एन अपॉन दी निकालना है एन अपॉन दी कितना आ जाए गई है सब्सक्राइब चार जोंग 16 होगा अपॉन 65 इंटू 23 अब ऑप्शन देखिए ऑप्शन में सारे दिनॉम्रेटर सेम है तो हमको से इतना होगा है आशे सोला इंटू 17 सोला की स्वाय होता है 256 256 प्लस सोला कितना हो जाएगा 272 ठीक है तो यह को से आप्शन में आप्शन नम्बर इस कोश्चन का करेक्ट आंसर है इस नेस्ट कोश्चन का है एक अलोग कंप्री टास्क इन 3 देश भी अलोग साथे किन उस्पिट इन हाव मैंने इस तो जो एक ए है और एक दी एक तीन दी में काम करता है और एक श्युक्रांट तो तो टोटल काम है बारा और तो टोटल वर कितना आजाएगा तो कि देश लगेगा काम कंप्लिक कर लेंगे तो आप्शन नंबर इस कोईश्चन का करेक्ट आपसर है नेस्ट्स कशिश्चन है बार ग्राफ दिया हुआ है जिसमें इसको भी दिया हुआ की अुसर नेस्ट्स क्यों सब्सक्राइब में खदी खौर्ण है और सम कर लेते हैं बेजर्णा साथ है इतना भी बार है 2.5 प्लस 1.5 4 4 प्लस 5 9 9 प्लस 1 10 तो क्या है टोटल 10 है और 4 से डिवाइड कर दूँगा तो एवरेज कितना आ जाएगा 2.5 और ऑफ्षान नंबर बीज कोईशन का करेंग आशर नेस्ट कोईशन नेस्ट कोईशन बारग्राफ दिया हुआ है जिसने पांच सालों के दिया दोजर पांच छे साथ आठ नावका और एबी सी तीन में त्रविश को फांच को था आजएंग में दिया हुआ ये बारग्राफ और नंबर एव इस्टुडेंट दिया हुआ है अब हम को क्याओन है तो जैलने सांथ में ए्में प्रविश्य लेने वारगिक्षून कितने हैं Euh ale प qualities जैइगा 19 अपांसाथ होіш होजूक्ष करेक्ट आंसर है, option number D, next question, next question है, what is the total number of students in MSC course across the institute, में में कितना है, 2.4 plus 2.9, कितना हो गया, 5.3, 5.3 plus 5.2, 10.5, 10.5 plus 1.5, कितना हो जाएगा, 11.9 is question करेक्ट आंसर है, option number D, next question है, what is the ratio of enrollment during 1995-196 to the enrollment during 1998-1999, अब देखो, 95-96 में कितने इंडोल होया, 400 और 1998-1999 तक कितने होया, 300, तो कितना आजाएगा यह, 300, ratio, 300 निकालना है, तो 1 upon 3, question का, correct answer है, option number D, तो यह थे पूरे 25 question, कल हम एक मैस उप के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए आप देखते रहे हैं, आपके अपने चैनल, मैस बाई चनल, बाई बाई, टेक लिए, आपके प्रफ़ прош aufge्लाईब, प्थे के वाल, मैस बाईbank थाएगागाम, यह, 600, veterinar चैनल, मैस बाई का निकानल, तूरा का देक लिए, आपके साथ, प्ल Bitch.